Now we start chapter number 64, renamed places Names of places are changed for various reasons Places का name बहुत reasons की वज़ा से change होता है To denote recently gained independence To honor a person or for other political motives या तो किसी person को honor करने के लिए या फिर denote करने के लिए जो हमने independence gain की है या फिर दूसरे भी बहुत सारे political motives हो सकते हैं जिनकी वज़ा से हमें places के names change करने पड़ते हैं Former name of certain places are given below हमें यहाँ पर कुछ places के former names दिये हुए हैं हमने उनके correct names लिखने हैं So Ceylon, it is Sri Lanka पर्सिया, इरान, कॉंगो, जेव, फॉर्मोसा, ताइवान East Pakistan को हम कहते हैं बांगलादेश जानजीबार, तंजानिया, बताविया, इंडोनेशिया उसे हम कहते हैं जकार्ता So आपको यह names learn करने हैं इनके real name भी और इनके former names भी तो चलिए आगे चलते हैं On the number 8, we have Peking, China जिसे कहते हैं हम Beijing, उसका real name है अब बीजेंग Mesopotamia, एराक Rangoon, बर्मा उसे कहते हैं नागोन, म्यानमार क्रिस्टीनिया, नौर्वेग, ओसलो Byzantium, टर्की को हम कहते हैं अब Istanbul, पेटोरिया, साउथ अफ्रीका श्वाने, नू एम्स्टेडम जो अमेरिका में है, न्यू यॉक और अबिसीनिया को हम कहते हैं इथोपिया राइट, सो ये इनके real name है और ये former name आपको ये सारे learn करने हैं राइट, ओके, सो इसी के साथ ये chapter और फिनिश होता है, थैंक यू प्रिए और अच्छिए सारे अच्छिए